क्या आपने कभी ऑनलाइन स्टोर के बारे में सोचा है? ऑनलाइन स्टोर्स यानी कि एक ई कॉमर्स वेबसाइट रेडी करना। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ Shopify के बारे में, क्योंकि आज के सिनेरियो में एवरी कस्टमर, सारे कस्टमर्स अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन प्रेफर करते हैं, यानी कि ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से Shopify की हेल्प से एक light weight e commerce website create कर सकते हैं। तो hello guys, once again welcome back to WsCube Tech YouTube channel. I am Pranjal Mathur. तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से Shopify अकाउंट को सेटअप कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल Shopify क्या है? Shopify एक पेड सीएमएस है जिसकी हेल्प से आप एक ई कॉमर्स वेबसाइट तैयार कर सकते हैं। तो इसके लिए अपन डायरेक्ट अपने ब्राउजर पे चलते हैं। तो यहाँ पर मैं आ गया हूँ अपने ब्राउजर पर और मैं यहाँ पर लिखूंगा Shopify। तो यहाँ पर मेरे पास आ चुका है Shopify। तो आपको यहाँ पर दिखेगा Shopify dot in, क्योंकि अभी अपन India में है तो इसलिए अपन को Shopify dot in मिल रहा है। इस Shopify पे मैं क्लिक करूंगा और अब आपके सामने खुलेगी एक Shopify की वेबसाइट जिसके अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी, यानी कि उसके रिगार्डिंग कि आप इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें लगा सकते हो, कि ब्रिंगिंग, कि आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर जाना है, कि अपन को इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी कि ऑनलाइन बिजनेस अपन स्टार्ट कर सकते हैं, कि क्योंकि हर कोई आज के सिनेरियो में कोडिंग नहीं जानता है। तो यहाँ पर Shopify एक अच्छा प्लेटफॉर्म रहता है कि आप अपनी ई कॉमर्स वेबसाइट को तैयार कर सकते हैं। तो अपन को जब भी अपन को स्टोर ऑनलाइन क्रिएट करना है तो आपको यहाँ पर एक मिलेगा स्टार्ट फ्री ट्रायल। तो आपको इस स्टार्ट फ्री ट्रायल पे क्लिक करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जैसे मैंने आपको बताया था Shopify एक पेड सीएमएस है, तो ये अपन को 14 डेज का फ्री ट्रायल प्रोवाइड करता है। तो इसके लिए स्टार्ट करने के लिए यहाँ पर मैं डालूंगा अपनी ईमेल एड्रेस, उसके बाद में पासवर्ड। यहाँ पर मैंने डाल दिया है अपना पासवर्ड। अब मेरे को डालना है अपना स्टोर का नाम, यानी कि आपका जो भी स्टोर का नाम है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ स्टोर का नाम। यहाँ पर मैंने डाला है W S cube my Shopify dot com, यानी कि जब भी आपको अपनी वेबसाइट ओपन करनी होगी तो आपको डालना पड़ेगा W S cube dot my Shopify dot com. तो यानी कि डब्ल्यू एस क्यूब जो है वो आपके स्टोर का, वो आपके स्टोर का नाम हो चुका है। अब मैं करूंगा क्रिएट योर स्टोर। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि ये आपका स्टोर पूरी तरह से तैयार कर रहा है। तो यस गाइज, अपना जो स्टोर है वो तैयार हो चुका है। ये आपके लिए कुछ ऑप्शंस चीज़ें, चीज़ें पूछ रहा है, जैसे कि आप पहले से कोई सेलिंग कर रहे हो या आपकी, आपकी करंट रेवेन्यू कितनी है एंड अदर थिंग्स। तो यहाँ पर आप चाहो तो इनको फिल आउट कर सकते हो, नहीं तो आप स्किप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर आपको बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ कि आपको ये चीज़ें क्यों ज़रूरत है, क्योंकि क्या होता है कि जब आप आगे जाके ये सारी चीज़ें फिलअप करोगे तो आपको यहाँ पर अगर आप ये सारी चीज़ें फिलअप करोगे तो आपको इसी के रिगार्डिंग ही आपको आगे चीज़ें शो अप होगी। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि आप पहले से कोई सेलिंग कर रहे हो, तो यहाँ पर बोल, यहाँ पर इसने मेरे को कुछ ऑप्शंस दिए कि I am just playing around, कि बस मैं इसको समझने के लिए आया हूँ, I am not selling products yet.
I am selling just not online, I am selling with different system. तो यहाँ पर मैं कर सकता हूँ I am selling just not online. अब उसके बाद में पूछ रहा है कि, कि अगर आपको Shopify के अलावा भी कहीं आपको सेल करना चाहते हो तो आप कौन-कौन से प्लेटफॉर्म पर आप सेल करना चाहोगे। तो यहाँ पर दे रखा है फेसबुक और Instagram, Google, Shopify buy button and I am not sure yet. तो मैं अभी I am not sure yet पे क्लिक करके चल रहा हूँ। उसके बाद में पूछ रहा है how do you want to sell, कि आप सेल कैसे करना चाहते हो। तो मैंने यहाँ पर बोल देता हूँ ऑनलाइन ओनली। अब आता है कि what is your current revenue, कि आपकी अभी तक करंट रेवेन्यू कितनी है। तो यहाँ पर आपके पास आ रहा है कि मैंने अभी अभी स्टार्ट करा है तो मैं कर सकता हूँ जीरो I N R. अगर आपने पहले भी कुछ स्टार्ट कर रखा है तो आप अपनी यहाँ पर करंट रेवेन्यूज डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ जीरो I N R. उसके बाद में आ रहा है कि मैं यहाँ पर किस तरीके के इंडस्ट्री में बिलोंग करता हूँ। तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारी इंडस्ट्रीज मिलेंगी, जैसे कि ब्यूटी हुई, क्लोथिंग हुई, electronics, furniture and other industries आपको यहाँ पर विजिबल होगी। तो यहाँ पर मैं अभी I haven't not decide yet पे या फिर आप अदर्स पे क्लिक करके चल सकते हो। तो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ others and then click next. अब नेक्स्ट में आपको बताना पड़ेगा कि जब भी कोई आपको पे करेगा तो उसको किस एड्रेस पर ये पेमेंट होगा, यानी कि उसका जो बिलिंग होगी तो वो किस एड्रेस से बिलिंग स्टार्ट होगी। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ अपने स्टोर्स का नाम, यहाँ पर मैं डालता हूँ अपना first name, last name, address. तो यहाँ पर मैंने WsCube लिखा तो मेरे पास इसने सारे ऑप्शंस प्रोवाइड कर दिए कि WsCube से क्या-क्या ऑप्शंस आ रहे हैं। तो यहाँ पर मेरा जो है वो है WsCube Tech Bhaskar circle Ratanada Jodhpur. मैंने इस पर क्लिक करा तो इसने बाकी मेरा ऑटो फिल कर दिया। अब मैं यहाँ पर डालूंगा अपना फोन नंबर। उसके बाद में अगर आपकी कोई पहले से कोई बिजनेस वेबसाइट है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, अदरवाइज ये ऑप्शनल वाला पार्ट है। उसके बाद में आता है कि अगर आपका ये रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड है बिजनेस तो आप इसको चेक कर सकते हैं, अदरवाइज इसको अनचेक रहने दीजिए। उसके बाद मैं करूँगा enter my store. Enter my store करने से क्या होगा, ये मेरे को अपने स्टोर के एडमिन पैनल पर लेकर चले जाएगा, जहां से मैं अपने स्टोर को हैंडल करूंगा। तो गाइज यहाँ पर मेरा अपना जो स्टोर है वो क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो। अगर मेरे को अपना स्टोर की वेबसाइट देखनी है तो मैं क्या करूंगा, जो भी मेरा स्टोर का नाम था उसको लूंगा। जैसे कि मैंने लिखा था WsCube dot my Shopify dot com, मैं इसको यहाँ से कॉपी करूंगा एंड अपनी वेबसाइट पर जाकर एक न्यू टैब में पेस्ट करूंगा। तो यहाँ पर मेरे को बता रहा है कि समथिंग, समथिंग वेंट रॉन्ग, क्योंकि अभी तक अपन ने जो सेटअप करा है तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको अपनी वेबसाइट को क्रिएट होने में। तो थोड़ा सा अपन इस पेज को वापस रीलोड कर लेते हैं एंड then चलकर इसको रिफ्रेश कर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एक अपनी एक बेसिक स्केलेटन तैयार हो चुका है, एक डमी वेबसाइट तैयार हो चुकी है अपनी वेब, अपने ई कॉमर्स वेबसाइट की। यहाँ पर है अपना जो ई कॉमर्स का नाम था WsCube dot my Shopify dot com. तो यहाँ पर ये मेरी ई कॉमर्स वेबसाइट तैयार हो चुकी है। अब मैं इसको जब सेटअप करना होगा तब मैं इसको थीम्स में जाकर इसको अलग-अलग थीम्स लगाकर मैं अपने प्रोडक्ट्स ऐड कर सकता हूँ। तो ये था कि Shopify क्या है और आप किस तरीके से अपने Shopify के अकाउंट को सेटअप कर सकते हैं। तो I hope कि आपको आज समझ आएगा कि आप किस तरीके से अपने Shopify account को सेटअप कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video and don't forget to hit the subscribe button.